अलिगण में अब्दुल्ला कॉलेज मार्ग के चोड़ी करण का रास्ता साफ हो रहा है। इस्थान ये लोग स्वेम ही अतिक्रमन हटवा रहे है। यहाँ पहुची नगर निगम वा एडिय की टीम ने आवा गमन रोकने के लिए मार्ग ब्लॉक करा दिया जिससे तोड़फोर के दुरान किसी रहागिर को परिशारी ना हो। पीछे खीच लिए अब उना चेतावनी दे कर कारवाई शुरू कर दी है। तीन बार यह अपार्टमेंट सीज हो चुका है। लाल डिग्य से अब्दुल्ला गल्स कालेश तक जो बीच में मकान है वो स्मार्ट रोड बन रहा है। जो रोड साइड पे जिनके मकान बने हैं दिवार आ रही है वो सब हटा रहे हैं। पही तो अपने आप हटा रहे हैं। उनको सब चिन्वित कर दिया गया है और जहां तक चिन्वित कर दिया गया है। उनके सामने भी रोड चोड़ी होगी तो वो भी अच्छा मैसूस करें है। और उसमें सब कॉपरेशन कर रहे हैं। ऐसा कोई नहीं है जो उसमें कोई हिंडेंस पैता कर रहा है। दो तिन एक एम्यूक और जी एस्टी कारला है। सारी चीजें हैं सबसे कॉपरेट मिला है। और जो मकान हैं जो तीन वंजिल के विल्डिंग है वो भी लाइन अप कर रहा है। बहुत अच्छा से योग मिला। यह हो रहा है कि रोड चोड़ा हो रहा है। आम पब्लिक के लिए बहुत फाइदे मन हो रहा है। और तमाम यह होडल हैं। अब्दुल्ला कालिज है। टेस्ट देने आते हैं। जाम लग आता है। तमाम यह रोड चोड़ा होगा तो सब आम पब्लिक के लिए संत्रिल स्टेफ बढ़िया रहेगा। और यह होडल भी है। होडलों में भी आम पब्लिक विदेश से अमरीका से अफिक्स्तान से तमाम यह पाकिस्तान से आप विदेशों से भी लोग वागा आते हैं। उनके लिए भी राहत मिलेगी। रोड नहीं जाम होगा भाई साब। गलत करें। यह वदाई है कि मुलकूल पब्लिक के लिए बहुत संतुरिस्ट और बढ़िया काम हो रहा है। इसे गौवर्मेंट करा रही है फायदे मन करा रही है आम पब्लिक के लिए। अब तो यह घरवाले स्वेम तोड़ना है न। उसके बाद जो नहीं तोड़ेगा उसके बाद बिल्लोजर बावा का आएगा और उसको तोड़ा याएगा। किसी के लिए बक्सिस नहीं करी आएगी।